आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पाकिस्तान बहुत ज्यादा डरा हुआ है, प्रधानमंत्री इमरान खान का ये बयान आया है। क्यों? afghanistan से अमेरिका जा रहा है और afghanistan से क्योंकि अमेरिका जा रहा है तो खतरा यह है कि पाकिस्तान पे हमले बढ़ जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे आओ। तो यार ऐसा है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने यह बोला है कि कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, पॉलिटिकल सेटलमेंट हमको करने पड़ेंगे, इससे पहले अमेरिका चला जाए। आपको पता ही है डोनाल्ड ट्रंप ने पिछले साल फरवरी में डील साइन की थी। afghanistan का तालिबान टेबल पे बैठा। थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता देता हूं आपको ताकि आपको क्लियरेंस मिल जाए। देखो, afghanistan बड़ा ही इंपॉर्टेंट देश रहा है क्योंकि वहां पे बहुत सारे नेचुरल रिसोर्स है, ओपियम की खेती वहां बहुत होती है। अब हुआ क्या कि ये सब शुरू हुआ था 1979 में। 1979 में क्या हुआ था, afghanistan में रेवोल्यूशन आ गया और उसके बाद कम्युनिस्ट सरकार आ गई, सोवियत वहां पे घुस गया, सोवियत अफगान वॉर चलता है। एक तरफ थी afghanistan की सरकार और एक तरफ थे रिबेल्स जो ये बोल रहे थे पुराना जो सिस्टम है उसको लेके आओ। 1989 तक ये वॉर चला, कुछ भी नहीं हुआ। ऊपर से बहुत सारे आतंकी खड़े हो गए, तालिबानी खड़े हो गए, ठीक है, जिनको मुजाहिदीन बोला जाता था, जिसको अमेरिका सपोर्ट कर रहा था। अब सात साल तक afghanistan में एक सिविल वॉर चलता है और उन्नीस सौ छियानवे में किसी ने नहीं सोचा था तालिबान का रूल आ जाता है। मतलब ये जो आतंकी लड़ रहे थे अब ये रूल कर रहे हैं। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2001 तक afghanistan एक नर्क बन जाता है, सिर्फ अपने लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए। दुनिया में जितने भी आतंकी हमले होते थे वो afghanistan करवाता था। अलकायदा यहां से उभरा, लश्कर ए तैयबा, हालांकि वो तो पाकिस्तान में, लेकिन रूट्स यहां पे आप देखने को मिल जाएगी। जैश ए मोहम्मद, ये सारे आतंकी संगठन, ऐसा बोला जाता है ना afghanistan में एक जगह बाजार लगती है ऐसे बंदूकों की, गोलियों की, पूरी बाजार सब्जी मंडी टाइप की लगती है, मंडी, ओके। तो afghanistan पांच साल तक समझ लीजिए नर्क बन गया। यहां पे जो औरतों के साथ सलूक था बहुत ज्यादा, सारे राइट्स जो है वो छीन लिए गए, कुछ भी फ्रीडम नहीं थी, कोई कुछ नहीं बोला। उसके बाद अमेरिका में 2001 में 9/11 अटैक हो गया, ये किसी ने नहीं सोचा था। फिर अमेरिका का दिमाग खराब हुआ और अमेरिका ने afghanistan की बैंड बजा दी। 2001 में afghanistan की, अमेरिका की फौजें जो है वो afghanistan में घुस गई। अब उसके बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने वॉर ऑन टेरर लॉन्च कर दिया। 2001 से लेकर अभी तक अमेरिका की फौजें afghanistan में हैं और अमेरिका को लिटरली कुछ भी नहीं मिला। ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स फूंक दिए, अमेरिका को कुछ भी नहीं मिला afghanistan में। 11 सितंबर 9/11 अटैक्स। अब अमेरिका को जब पता लग गया कि भैया हमको कुछ मिलने वाला भी नहीं है, तो अमेरिकन्स वापस जा रहे हैं। ढाई हजार से ज्यादा अभी तक सोल्जर्स मारे जा चुके हैं।
तालिबान बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि उसको लग रहा है कि वो जीत गया है। afghanistan की जो सरकार है वो बहुत डरी हुई है। afghanistan इस समय ज्यादातर एरियाज 50% कंटेस्टेड एरियाज हैं, जो ना ही तालिबानियों के हैं ना ही afghanistan सरकार के हैं। कुछ afghanistan सरकार कंट्रोल करती है, लेकिन ज्यादातर तालिबानियों का कंट्रोल है। मतलब एक चीज आप समझिए कि afghanistan पे तालिबानियों का कंट्रोल है, और अगर अमेरिका गया तो पूरा कंट्रोल इनका हो जाएगा। ये मैं लिख के, ये मैं क्या, सारे एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं। और अगर ऐसा हुआ तो फिर से दुनिया भर में आतंकवाद बढ़ेगा। तो इसीलिए इमरान खान बोल रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की पूरी की पूरी बाउंड्री afghanistan से लगती है, तो इमरान खान बोल रहे हैं कि अगर अमेरिकन troops गए 11 सितंबर को सब चले जाएंगे, तो हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो भैया इतनी ही दिक्कत है तो जमीन दे दो। जब अमेरिका ने बोला था इमरान खान से कि हमको तो आपकी जमीन चाहिए ताकि हम afghanistan से पे नजर रखें, बेस बना सकें, तब तो इन्होंने मना कर दिया। लेकिन अब चीजें सुधरती हुई फिर से दिख रही हैं। इस तरीके का हिसाब किताब है। मतलब एक तरीके से अब afghanistan में अमेरिका और जो इनके एलाइज हैं, बहुत सारे देश हैं ना, यूरोपियंस भी इनके साथ शामिल थे। अमेरिका भारत के लिए तो वैसे ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि भारत afghanistan में बहुत बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चला रहा है। भारत फौज नहीं भेज रहा है, लेकिन भारत पैसे भेज रहा है, उसका असिस्टेंस दे रहा है, तो वो भारत के लिए अलग प्रॉब्लम। जब डोनाल्ड ट्रंप टेबल पे बैठे तो उसमें afghanistan की सरकार थी ही नहीं, उसमें तालिबानी थे, वो तालिबान से डील साइन करके आए हैं। तो क्या होगा? पहले मई में अमेरिका को जाना था, और जब मई में अमेरिका नहीं गया तो तालिबानियों ने हमले शुरू कर दिए, और उसके बाद धमकी देने लगा अमेरिका को कि बेटा नहीं जाओगे तो उठा के फेंक देंगे तुमको। तो पाकिस्तान की तब से बैंड बजी हुई है। तो वही बता रहा है पाकिस्तान की अमेरिकन जब छोड़ते हैं तो हमको कुछ ना कुछ पॉलिटिकल सेटलमेंट करना पड़ेगा। जैसे ही अनाउंसमेंट हुआ ट्रूप विड्रॉल का, afghanistan में हिंसा बहुत तेजी से बढ़ गई है। समझ रहे हैं, afghanistan में रोज हिंसा हो रही है। इससे पहले हम आगे बढ़े दोस्तों, हमने बैंक के courses लॉन्च कर दिए हैं। SBI clerk pre plus mains, SBI clerk pre और पजल और डीआई स्पेशल, बहुत ही कम दामों में दोस्तों, हजार रुपए से कम में ये कोर्स लॉन्च है दोस्तों। 250 से ज्यादा घंटे इसमें पढ़ाए जाएंगे, हजार से ज्यादा सवाल हैं। एक शानदार कोर्स है जो आपका सिलेक्शन पक्का कर देगा। हम 10 जून तक ही एडमिशन ले रहे हैं, 11 जून से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, सारी की सारी लाइव क्लासेस होंगी। तो भैया कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप है, ऐप का लिंक है, जाओ ऐप में जाओ, कोर्स अवेल करो, बहुत मजा आने वाला है। शानदार कोर्स है, हमने टोटल 4 courses लॉन्च किए हैं, जाइएगा चेक जरूर करिएगा। अब तो अमेरिकन ने एक डेट दे दी, ये इमरान खान ने बोला है क्या, क्योंकि जब अमेरिकन ने डेट दे दी तो उनको लगा कि आ, ये afghanistan को छोड़ के जा रहे हैं। तो जैसे ही अमेरिकन ने डेट दी, तालिबान ने ये डिक्लेयर कर दिया कि हम तो जंग जीत गए। ये बात सच भी है भाई, छोड़ के जाने का मतलब क्या है? मतलब afghanistan जंग जीत गया है, क्योंकि आप स्टेबिलिटी तो ला नहीं पाए, ना ही तालिबानियों को खत्म कर पाए, बल्कि वो और स्ट्रांग हो गया। तो यही इमरान खान बोल रहा है कि मैं बहुत चिंतित हूं कि जैसे ही अमेरिका जाएगा हमारे यहां वायलेंस बढ़ जाएगा। भैया तालिबानियों ने कम नाक पे दम थोड़ी ना किया पाकिस्तान में, पूरे के पूरे स्कूल को उड़ा दिया था, छोटे छोटे बच्चे मार दिए थे, है ना। तो इतना ही है तो भैया काहे मदद करते हो तुम तालिबानियों की? पाकिस्तान को बोल रहा हूं मैं। और अगर यहाँ पे आप समझिए कि जो आ, मतलब आ, कुछ भी उल्टा सीधा होता है तो दिक्कत होगी। फिर ये भी एक है ना कि देखिए पाकिस्तान बोल रहा है लेकिन क्या सच, भाई चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं। पाकिस्तान भी तो आतंक की जमीन है, वो भी तो आतंकवादी को पनाह देता है, तो क्या गारंटी है कि वो साथ में मिलकर काम नहीं करेंगे? ओके, फिर उन्होंने कहा है कि सरकार ने मतलब इस तरीके की ये जो मतलब सरकार ने पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजी है बहुत पहले से ही चेंज कर दिया, अब हम उनको सपोर्ट नहीं करते हैं और हम यही चाहते हैं कि वहां पे भी अच्छी सरकार रहे, फ्रेंडली गवर्नमेंट रहे, ताकि हमको कोई दिक्कत ना हो। अफगान सरकार जो भी लोग चूज करेंगे पाकिस्तान डील कर लेगा उससे, क्या बात है। हम कोई मैनिपुलेशन afghanistan में नहीं करने वाले हैं, जो भी सरकार आई है हम उससे डील करेंगे, जो भी afghanistan में होगा। ऐसा क्यों बोला पाकिस्तान ने? क्योंकि दोस्तों लगातार जब से तालिबान आया है पाकिस्तान उसको सपोर्ट करता है, पूरा सपोर्ट करता है, पैसा, हथियार, ट्रेनिंग, इनकी आईएसआई सब करते हैं। तभी तो तालिबान इतना ताकतवर हो कहां से गया? पाकिस्तान के सपोर्ट के बिना थोड़ी ना हो पाएगा। पीठ पीछे सब चलता है। और अब ये बोल रहे हैं कि अरे हम तो बहुत डरे हुए हैं। वैसे डरना चाहिए क्योंकि तालिबान पाकिस्तान की तो बैंड बजा देगा, वो सुनता ही नहीं किसी की। भाई आपको लगता है कि एक बहुत खूंखार जानवर है, हम उसको पिंजरे में बांध के बंद करके कंट्रोल कर देंगे, लेकिन जिस दिन वो पिंजरा खुलेगा उस दिन आप क्या करोगे? तो पिंजरा खुल गया है और ये खूंखार जानवर है। देखेंगे आगे क्या होता है। फिलहाल कोर्स को जरूर अवेल करें दोस्तों। अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया मौका है, हमने बहुत ही कम दामों पे निकाला, बस सस्टेनेबल मॉडल है जितना हम सस्टेन कर पाए, तो जरूर आप चेक करें। बाकी नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। और पजल स्पेशल भी हमने निकाला है, इसमें डेढ़ सौ से ज्यादा पजल करवाई जाएंगी। हाई लेवल बेसिक से शुरू करेंगे और हाई लेवल तक जाएंगे। डीआई स्पेशल भी निकाला है, इसमें भी बेसिक से शुरू करेंगे और हाई लेवल तक जाएंगे। तो जरूर ऐप डाउनलोड करके हमारे courses को चेक करें। खुश रहे, पढ़ते रहे। This is Siddhant Agnihotri signing off.